माइनस रूट 3 प्लस है माइनस रूट 3 प्लस है 5 अब यहां से इसको इक्वेट करना है और रियर पार्ट क्या हो गया यहां से माइनस रूट 3 यहां से जो रियर पार्ट निकला वो निकला माइनस रूट 3 और इमेज़ने पार्ट यहां से निकला यहां पर इसको ispiring करेंगे यह जागा 3 और इसका इसका रूदागा 1 यानि कि यह निकल करके आ गिया 4 और आगिया 4 और 4 का रूट जो है वह वह विछाथ ठीक है 4 का रूप 2 होगा यानि कि इस question का भी modulus जो होगा वो कितना होगा 2 होगा इसकी बाद इस question में argument भी निकालने को कवर गया है तो argument निकालने के लिए क्या करेंगे हूब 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 स्टेट पेड़ा वही रहाएगा dividing करेंगे second को first से तो r sin theta upon r plus theta होगा और r sin theta कितना है मेरा 1 है और यह है minus root 3 यह minus को मैं उपर ले जा रहा हूँ यह होगया minus 1 by root 3 ठीक है तो 10 theta is equal to निकालने क्या आगया minus 1 by root 3 तो यह यह आगया minus 10 by by 6 पाइबाइबाइबाइबाइबाइब कर लिया और 1 by root 3 यह 10 by by 6 का value होता है यह 10 by by 6 का value होता है ठीक है अब यहां से आपको यह देखना है कि यहां से जो 10 है वो मेरा यहां पर negative बन लिया अब 10 सबसे पहली negative कहां आता है फर्स्ट क्वाडरांट, सकेंड क्वाडरांट, थर्ड क्वाडरांट यह 4 क्वाडरांट कहां पर तो यह है फर्स्ट क्वाडरांट यहां पर साई positive होते है यह है सेंड क्वाडरांट और यहां पर केवल side और positive होते है बाकी जो भी चीज़ होते है यहां पर हो तो negative होना है यानि कि 10 सबसे पहले N, इसी क्वाटरांट होता है second quadrant में पहले N, हैप यहां पर होता है πाय मैंनस थीटा आप माइनस थीटा है माइनस थीटा कितना है क्वाइब क स्पुर्ण कर ऊपक्रोंगे आप तो यह निकल करके आएका 5fish तो यहां से जो आर्ग्यमेंट जो निकल कर आया वो आ गया 5 5 6 ऐसे भी यह था लेटिव और यह था मेरा पॉजिटीव तो यह पॉजिटीव और एक्स लेटिव यह कहां पर होगा स्यर्द्टेदा का जो यह अब यह है तो सकेंडर क्वाड्रानेंट में लाइकर रहा है औरक्वाड्रानेंट में पॉजिट्टा होड़ा है तो फिल यहां से जार हुए और पैक्स इनको न्यार Briefयत और चाथा सिकहांNew यह हो जारा वैघब्राई करनेंगे। तो इस्टीज को बीना थेस्ट